मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्त और सुरक्षित होंगे दर्शको 26 मई को अचला एकादशी है अचला और अपरा एकादशी के नाम से इस एकादशी को चाना जाएगा यह जेस्ट माश के कृष्ण पक्षि की एकादशी है एकादशी गुरुवार के दिन पढ़ रही है इसलिए इसका महत्व और भी अधिक बढ़ गया है यदि आपके जीवन में बहुत अधिक कर्ज हो गया है धन की कमी के कारण आपको बहुत से लोगों से उधार लेना पड़ा है कर्ज दिन बाए दिन बढ़ता ही जा रहा है आप उसे चुका नहीं पा रहे हैं ऐसी परिस्थिती में धन की आवक को बढ़ाने के लिए और मालच्मी को अपने घर में बुलाने के लिए आपको एक उपाई अवश्य करना चाहिए भगवान शिव भूले भंडारी हैं आपको क्या करना है इस दिन कर्ज से मुक्ति के लिए आपको एक लोटा जल लेना है एक कलश में आप जल ले ले पहले थोड़ी देर जल को मिट्टी के किसी पात्र में या मटके में रख ले उसके बाद तांबे के लोटे में आप निकाल ले डालने उसमें आपको एक चावल का दाना डालना है ध्यान रखे कि चावल का दाना टूटा फूटा नहीं होना चाहिए एक चावल का दाना डालने और एक काली मिर्च डालने और उसमें थोड़ा साचंदन, जो भी चंदन आपके पास हो, लाल चंदन हो, पीला चंदन हो, जो भी चंदन हो, थोड़ा सा चीटा उसमें डाल लें और शिव मंदिर जाकर सुभा के समय यदि आप यह उपाय करते हैं तो बहुत अच्छी बात है या फिर आप इसे प्रदोश काल में करें आपको शिवलिंग पर अर्पित करना है धीरे धीरे पूरे शिवलिंग पर आपको अर्पित करना है पहले चारों तरफ अर्पित करें उसके बाद शिवलिंग पर उपर की तरफ आप अर्पित करें और श्री शिवाय नमस्तु उभ्यम मंत्र का स्मरन करें, आपकी मनुकामना अवश्य ही पूर्ण होगी, धीरे धीरे कर्ज से आपको मुक्ती मिल जाएगी और धन की आवक घर में बढ़ेगी, साथ ही में आप शिवजी का जो जलाधारी से जल है वो घर वापस लेकर आएं औ और अपने मंदिर में रखें, उस जल का आप थोड़ा सा आचमन करें और अपने घर के सभी सदस्यों को उस जल का आप आचमन कराएं जिससे सभी का स्वास्त भी ठीक रहेगा, घर में अगर नकारत्मक उर्जा होगी या बुरी नजर का प्रभाव होगा वह भी कम होगा, म गहर के मुख्यद्वार पर आप घी का एक दिया अवश्य ही जलाएं, जिससे मा लचमी आपके घर में आमदत्रित होंगी और इस्थाई रूप से वास करेंगी, और आपके घर में कभी भी धन्गी कमी नहीं होगी, साथ ही में ध्यान रखें कि अपने घर के मुख्यद्व कभी भी गंदा ना रखें घर के मुख्य द्वार पर चपल जूते विख्रे हुए ना रखें घर की लच्मी जाड़ू का ध्यान रखें ऐसे ही ना पटकें श्री शिवाय नमस्तु भ्यंदर्शिकों धन्यवाद